प्रस्तुत लेख श्रीमान प्रशांत पोल जी का है। उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी के बारे में जो लिखा है, वो मैं आपसे साझा कर रही हूँ। स्वामी विवेकानंद जी की राष्ट्रीय प्रेरणा। सन अठारह के प्रारंभ में 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ है। उस समय देश की परिस्थिति कैसी थी? अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में ज्वालाएँ बुझ रही थी। यह युद्ध छापामार शैली में लगभग 1859 तक चला। अर्थात स्वामी जी के जन्म के लगभग चार वर्ष पहले तक। इस स्वतंत्रता संग्राम में भारत के स्वाभिमान की, भारत के स्वतंत्र मानसिकता की तत्कालिक पराजय हुई थी। इस क्रांति युद्ध में जीत के पश्चात अंग्रेज़ों ने स्थानिक प्रजा पर जो जुल्म ढाए, जो अत्याचार किए, वो पाशविकता और बर्बरता से बदतर थे। जहाँ क्रांति युद्ध भड़का था, वहाँ वहाँ अंग्रेज़ों ने विजन किया। इसका अर्थ होता है उस गाँव और शहर के लगभग छह वर्ष से के बालक से साठ वर्ष के बूढ़े बूढ़े तक सभी को अंग्रेज़ों ने खत्म कर दिया था, मार दिया था। ऐसा विजन झांसी में हुआ, कानपुर के पास बिठूर में हुआ, मेरठ के आसपास के गाँवों में हुआ। अर्थात संदेश स्पष्ट था, अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ भारतीयों के मन में इतना ज़बरदस्त दहशत निर्माण कर देना चाहते थे कि आने वाली सौ वर्षों तक भारतीयों के मन में न स्वतंत्रता का विचार आए, न स्वाभिमान की लहर उठे। और अंग्रेज़ बहुत हद तक इसमें सफल भी हो गए थे। क्रांति युद्ध समाप्त होने के पश्चात देश की परिस्थिति कैसी थी? शांत शमशान जैसी शांतता, स्वतंत्रता, यह शब्द जैसे शब्दकोश से निकल गया था। राजकीय चेतना शून्य थी। बंगाल और महाराष्ट्र में कुछ सामाजिक हलचल दिख रही थी, किंतु वह भी अंग्रेजियत के समर्थन में थी। बंगाल में ब्रह्मो समाज हो या राजा राममोहन राय, महाराष्ट्र के लोकहितवादी देशमुख हों या न्यायमूर्ति रानडे, इन सभी के सोच अंग्रेज़ी परंपरा से जुड़ रही थी। इस अंग्रेजियत ने ऐसा जादू चलाया कि सामान्य व्यक्ति की पोशाक का कोट या अविभाज्य अंग बना, शुद्ध भारतीय धोती उस पर अंग्रेज़ी कोट। उस समय के पीतल में ढली बाल कृष्ण की मूर्ति हमारे घर की पूजा में है, जिसके सर पर अंग्रेज़ी हैट है। अर्थात चेतनाहीन जड़त्व धारण किए हुए हमारा भारत और मानसिकता अंग्रेज़ों को ईश्वर मानने की।
स्वामी विवेकानंद का जन्म ऐसे विषम परिस्थितियों में हुआ है। अठारह के निर्जीव निस्तेज निर्याय की भारत और मात्र उनचालीस वर्ष और पाँच महीने में ऐसा कौन सा जादू चल जाता है कि सारा देश गरजने लगता है। 1902 में स्वामी विवेकानंद की मृत्यु के मात्र तीन वर्ष बाद बंगाल में बंग भंग का अभूतपूर्व आंदोलन खड़ा होता है। ऐसा यशस्वी आंदोलन जिसमें अंग्रेज़ सरकार को झुकना पड़ता है और आंदोलन प्रारंभ होने के मात्र छह वर्षों में उन्हें अपनी राजधानी कोलकाता से दिल्ली में स्थान, स्थलांतरित करनी पड़ती है। उन अठारह का बुझा बुझा सा दिखने वाला भारतवर्ष 1902 में दहाड़ रहा है। जागृत ज्वालामुखी सा लग रहा है। इस संपूर्ण परिवर्तन में स्वामी जी की भूमिका निश्चित है। अठारह में अपने गुरु स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी की मृत्यु के पश्चात स्वामी विवेकानंद के मन में परिव्राजक बनने, बनकर देशाटन करने की योजना है। उन्हें इस देश को समझना है, किंतु जिम्मेदारियों के चलते तत्काल निकलना संभव नहीं हो रहा है। लगभग दो वर्ष के पश्चात 1888 में स्वामी देशाटन को निकलते हैं। देशाटन का यह क्रम अठारह तक के मध्य तक चलता है, यानी लगभग साढ़े चार से पाँच वर्ष। इस अंतराल में स्वामी जी ने मानो घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में भारत की परिक्रमा की है। इस संपूर्ण प्रवास में स्वामी जी अनेक लोगों से मिले हैं। उन अनेक नवयुवकों से उन्होंने संवाद साधा है। अनेक भाषण उन्होंने दिए हैं। उनके सभी संबोधनों का सूत्र है, हे भारतीयों, जागो, उठो, तुम अपार शक्ति तुम में अपार शक्ति है, अद्भुत चेतना है, उसका उपयोग करो। अमृत के पुत्र हो तुम, समाज में जाओ, समाज बलशाली बनेगा और देश सुदृढ़ होगा। स्वामी जी की विचारों की मोहनी इतनी ज़बरदस्त रहती थी कि लोग उनके पास खींचे चले आते थे। उनका पहले शिष्य हाथरस के स्टेशन मास्टर श्री शरद चंद्र गुप्ता, जिन्हें बाद में स्वामी सच्चिदानंद जी कहा गया, स्वामी जी के विचारों से ज़्यादा उनके व्यक्तित्व से प्रभावित थे, किंतु अधिकतम स्थानों पर स्वामी जी के भाषणों से प्रभावित होकर लोग उनसे जुड़ना चाहते थे। अलवर के प्रवास में स्वामी जी के पास वहाँ के युवक संस्कृत सीखने और उस बहाने स्वामी जी को सुनने के लिए आते थे। ये सारे युवक इतने प्रभावित थे कि जब स्वामी जी अलवर छोड़कर जाने लगे तो ये बारह पंद्रह युवक भी उनके साथ हो लिए। स्वामी जी ने बड़े प्रयास से उनको अपने साथ आने से रोका। लाहौर की सभा में स्वामी जी का भाषण सुनकर तीर्थ राम गोस्वामी नामक एक युवा प्रधान अध्यापक इतना प्रभावित हुआ कि उन, उनके पत्नी की अल्पायु में मृत्यु होने के पश्चात वे सर्वसंग परित्याग कर स्वामी जी द्वारा बताए मार्ग पर चलने लगे। आगे यही युवा प्रधान अध्यापक स्वामी रामतीर्थ के नाम से देश विदेश में विख्यात हुए। ऐसे अनेक अनगिनत उदाहरण हैं। स्वामी जी सबसे पहले 1890 में जब अल्मोड़ा गए थे तो स्वाभाविकता न शिष्य परिवार था और न ही कोई संपर्क। अल्मोड़ा के खजांची बाज़ार में श्री बद्री सहाय टूलधारी जी रहा करते थे। अल्मोड़ा के प्रतिष्ठित व्यक्ति थे और लाला बद्री सहा नाम से जाने जाते थे। टूलधारी यह उन्होंने का लिया हुआ उपनाम था। उन्होंने स्वामी जी को अपने यहाँ आमंत्रित किया। स्वामी जी उस प्रवास में और बाद में अठारह के मध्य में जब पुनः अल्मोड़ा गए थे, तब बद्री सहाय जी के ही यहाँ रहे। वहाँ स्वामी जी से चर्चा होती थी। चर्चा में स्वामी जी ने बताया कि ईश्वर की मूर्ति को हम सब कुछ समय के लिए बाजू में रखना चाहिए। समाज पुरुष ये यही हमारा ईश्वर है। समाज की और राष्ट्र की पूजा यानी साक्षात ईश्वर की पूजा। स्वाभाविकता बद्री सहाय जी ने पूछा, यह बात किसी वेद उपनिषद या पुराण में लिखी है? और यदि नहीं तो हम आपकी बात क्यों माने? स्वामी जी ने तुरंत वेद और उपनिषदों में उल्लेखित ऋचाओं के संदर्भ दिए। बद्री सहाय जी को आश्चर्य हुआ। उन्होंने सारे संदर्भ स्वामी जी से उतार लिए और बाद में <clears throat> Varanasi जाकर उन ग्रंथों का अध्ययन किया।
स्वामी जी के बताए हुए विचार उन ग्रंथों में से मिल रहे थे। बाद में स्वामी जी की मृत्यु के पश्चात बद्री सहाय जी ने इस विषय पर एक पुस्तक लिखी, जिसे लोकमान्य तिलक ने आशीर्वचन दिए। 1921 में यह पुस्तक दैशिक शास्त्र नाम से प्रकाशित हुई। स्वर्गीय दीनदयाल उपाध्याय इस पुस्तक से बड़े प्रभावित थे। उन्हें राष्ट्र की के चित्ती और विराट की संकल्पनाएँ इस पुस्तक से ही ली थी। ऐसे अनेक उदाहरण हैं। स्वामी जी की दृष्टि राष्ट्रीय थी। उन्होंने कभी भी कर्मकांड का आडंबर नहीं मचाया। जब भी उद्बोधन किया, उसमें समाज का, राष्ट्र का विचार प्रमुखता से दिया। अनेक क्रांतिकारियों ने स्वामी जी और रामकृष्ण मठ के अन्य सन्यासियों से गहरे संबंध थे। अंग्रेज़ों ने स्वामी जी पर नज़र भी रखी हुई थी। सन 1901 में का, एक का कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन कलकत्ता में था। दिसंबर में हुए इस अधिवेशन के समय स्वामी जी कलकत्ता ही में थे, किंतु उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं था। कांग्रेस के अधिवेशन में आने वाले प्रम, सभी प्रमुख नेता स्वामी जी से मिलने बेलूर मठ में पहुँचे थे, किंतु स्वास्थ्य ठीक न होने के कारण स्वामी जी उनसे मिल नहीं सके। गांधी जी भी उन नेताओं में से थे जो स्वामी जी से नहीं मिल सके, किंतु लोकमान्य तिलक भाग्यशाली रहे। स्वामी जी से उनकी भेंट हुई। एक दो दिन नहीं, पूरे छह सात दिन रोज लोकमान्य तिलक बेलूर मठ में आते थे और स्वामी जी से उनका वार्तालाप होता था। वहाँ उपस्थित स्वामी निश्चय निश्चयानंद, जो रामकृष्ण मठ के एक मराठी भाषिक संन्यासी थे, ने लिख रखा है कि इन दोनों महापुरुषों की वार्तालाप के समय अन्य शिष्यों की उपस्थित वर्जित रहती थी। अंग्रेज़ों की इस भेंट पर बारीक नज़र थी। उन्होंने इसके और अधिक तथ्य खोजने के लिए एक कमीशन का गठन किया था। अंग्रेज़ों को इसमें से एक बड़ी साजिश की बू आ रही थी। इतनी बात तो निश्चित है कि इस भेंट के बाद से ही तिलक जी के वक्तव्यों में दरिद्र नारायण यह शब्द प्रयोग में आने लगा था। नर सेवा नारायण सेवा की बात वो करने लगे थे। अर्थात हम किसी भी पहलू से देखें तो यह बात सुनिश्चित है कि स्वामी विवेकानंद की प्रेरणा क्रांतिकारियों को, स्वतंत्रता संग्राम सेना नायकों को मिली।
स्वतंत्र वीर सावरकर मार्सेलिस में पकड़े जाने के बाद काले पानी जाने तक रोज स्वामी जी की कर्म योग यह पुस्तक पढ़ते थे। जब अंडमान में इस पुस्तक को ले जाने की अनुमति नहीं मिली तो वहाँ पर सत्याग्रह करके सावरकर जी ने कैदियों के लिए वाचनालय बनवाया और उसमें सबसे पहले विवेकानंद साहित्य मंगवाया। सोते हुए भारतीय लोगों में चैतन्य रस निर्माण करना, उनमें आत्मविश्वास जगाना और उन्हें समाज और राष्ट्र के कार्य से जोड़ना, यह स्वामी विवेकानंद जी की मुख्य उपलब्धि रही, जिसके कारण भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को बल मिला और अंग्रेज़ों में के विरोध में प्रदेश खड़ा होने लगा।